स्टार्ट न्यायले के द्वारा अनुपालित प्रकरिया नियमित रूप से निर्धारित की जाती है वे उनके कार्यों का निर्वहन करने में एव उनकी शक्तियों का प्रियोग करने में न्यायलेओं को उस प्रकरिया के अनुकूल होना पड़ता है प्रकरिया को जो न्यायादी करनों को अनुपालित करनी है हमेशा इतनी शक्ती से निर्धारित नहीं हो सकती है लेकिन दोनों न्यायलेओं वे न्यायादी करन दुआरा अपनाया गया अभी गम सारभूत तोर से वही है एव कारियों के बीच में कोई आवश्यक अंतर नहीं है जो वे निर्वहन करते हैं जैसा की न्यायालियों के मामलों में उसी तरह से न्यायादी करनों के मामले में यह राज्य का अंतर नहित न्यायक कार्य है जो वे निर्वहन करते हैं न्यायक कार्य न्यायक शक्तियां वे सत्ता संपन कार्य राज्य के आवश्यक लक्षणों में से एक है नीती के विचार पर राज्य सम्विधान के दुआरा संस्तापित न्यायालियों को मुख्यतिया अपने न्यायक कार्यों एव शक्तियों दुआरा अंतरित करता है लेकिन पक्षकारों के बीच विशिष्ट मामलों वे विवादों पर न्याय निर्णयन करने के कार्य को उनको सुपूर्द करने के दुआरा न्यायादी करनों को अपनी न्यायक शक्ति एव कार्यों के एक अंश को अंतरित करने को समुचित कार्य वाहियों के दुआरा राज्य की शक्षमता को प्रभावित नहीं करता है प्राथिया की साक्ष्य को विस्तरत तौर पर पढ़ने से यह इसपश्ट होता है की इस प्रकरण में अन्य अभियुक्त गण क्रमशह राजेंदर श्रीमती कृष्णा मनोज एव अभिशेक के विरुद्ध धारा 406 468 A 323 384 वे 120 B बारतिय दंड सहीता के तहत पर्थक से प्रसंग्यान लिया जाकर कार्यवाही अमल में लाया जाना न्यायिक था बावजूद इसके प्राथिया की साक्षय पर गोर नहीं कर विचारण न्यायले ने जो प्राथना पत्र दिनांक 269 2019 को खारिज करते हुए आदेश पारित किया वह आदेश दिनांक 269 2019 एप्रास्त किये जाने योग्य है प्राथिया ने मुकद्मा दर्ज करवाया उस वक्त अनुसंदान अधिकारी ने बयानों के साथ छेड़ चाड़ कर धारा 161 CRPC के बयानों को मनमाफिक तरीके से लेकर अब युक्त गणों को बचा दिया है तो ऐसी दशा में प्राथिया के पास मात्र इस स्टेज के अलावा और कोई विकल्प मौजूद नहीं था प्राथिया ने विदीवत समय पर जो प्रातना पत्र अंतरगत धारा 216 वे 319 CRPC पेश किया वह विदीवत पेश किया है प्राथिया को इस स्टेज से पूर ऐसी कोई स्टेज प्राप्त नहीं थी जहां पर प्राथिया अनुसंदान अधिकारी द्वारा की गई गडबडी में सुदार करवा सके यदि अनुसंदान अधिकारी द्वारा मामले में लीपा पोती कर अभियुक्त गणों को बचाया जाएगा तो प्राथिया को मात्र यही विकल्प प्राप्त था की वह धारा 216 वह 319 CRPC के तहत प्रातनापत्र पेश कर सही वास्तविक इस्तती को सामने लाया जा सके यह फोजदारी निगरानी याचिका द्वारा आदेश दिनांक 26 नो 2019 जोकी महानगर मजिस्ट्रेट संख्या दो जोदपुर महानगर स्टॉप